नेपाल गाण्ज विमानस्थल को फ्लाइक मुमेंट, पैसेंजर मुमेंट को रेक़र्ड हेरनु ओ भने, दिन प्रती दिन, प्रतेग वर्श बर्दो क्रम मा चा, 10 बर्ष आ गारी को नेपाल गांच अईले हुई ना, अब आउने 10 बर्ष पछी यो नेपाल गांच एई अवस्थामा रह देना, यो ट्रेंद के दखायाचा बने, यो बिमानस थल्मा पैसेंजर अरू बढ़ी रहाचा, फ्लाइट अरू को मोमेंट बढ़ी रहाचा, तिसे अईले अब आठवटा हुदाइछा, तिल्लेगार दाहीर केमचा बने हैमीला अब जहाज राखने समस्या हुदाइना, नमबर एक, नमबर दुए, स्री एर्ग्लाइन्स को CRJ एरक्राफ्ट, जेट एरक्राफ्ट हो, तियो जहाज, तेस पर छी, ATR जहाज टुल-टुल जह जहाजरू आउना थाले, रनवे हमरो 15-5 मीटर मात्रेईछा, तो लेंथ पूख देना, हामीले से अब जगा आठीका नगरीका ना कहां बराऊना सकिन चाता, बने अध्यान गरदाया खेली, योग मिमाना स्थल को पस्चिम तरफा हमरे जगा वित्रा 200 मीटर बराऊना सकिन जहाजरू लाए, शेफली लैंड गरना टेक अप गरना सहलियत हुँँँचा, तेसरो अब टर्मिनल यो धेरे पुरानो भई छेक्यों, यो टर्मिनल भवन हेर्नो भवव बने हामीले जेन तेन गरेरा चलाई रहा छो, यो जत्ती पनी सीमेंट सा सभी बालवा भई शेक्य आचा, तेसको अबस्थामा, विमानस्थाल मा रहेको टर्मिनल तरकमितीमा शुराचितुन भवने उदेशले प्रधान कारदाले बाटा, मैली सुने अंचार, लगभग डेल अरभ मा चेहें तेसको लागी पहिला डिजान भवा, तेसमा के इमोडिफाय भई रहा बनावने रहा चाई, न, कंसोल कुछें, राखने कारिक्रम शाया यसे वर्षुन चातियो, त्याच पजी, कंट्रोल टावर नहां बनावने पनी यजना चातियो, तो हैमी पूर्बतिर कंट्रोल टावर लाइ, जोन जाहाजले अबस्टैकल ना होस बणे ऑ, तेहां चेहां अअरको पर्मिशारी हो ले पनी राम रोत्तरी काले चाहें स्वक्ष रा स्वस्त खाना खावस भने चाहें उदेशले हमी ले उटा केंटी निर्मान करें